Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पालक और चने की दाल की बहुत ही स्वादिष्ट और पौष्टिक सब्ज़ी की रेसिपी, जो बनाने में आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होती है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार से पालक और चने की दाल को बनाकर रेडी करेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इन मज़ेदार सी पालक और चने की दाल को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप चने की दाल ली है। दाल को हमने अच्छे से वॉश कर कर तीन से चार घंटे पहले भिगो दिया था। दाल को हम ऐड कर देंगे प्रेशर कुकर में। जिस कप से हमने दाल ली थी उसी कप से हम इसमें टू एंड हाफ कप पानी ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, one tablespoon cooking oil add करेंगे और इसे हम एक बॉईल आने तक पका लेंगे। ये देखिए दाल में हमारी एक बॉईल आ चुका है। अब हम इसे कवर कर कर मीडियम फ्लेम पे दो बिसल आने तक पका लेंगे। ये देखिए दाल में हमारी दो बिसल आ चुकी हैं, दाल हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। इसे हम रख देंगे साइड में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। पैन में हम ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, दो लौंग ऐड करेंगे और ज़ीरे को हम कुछ सेकंड के लिए ऑयल में पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार बारीक चॉप की हुई लहसुन की कलियाँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। इसी के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक चॉप की हुई प्याज। इसे हम फ्राई कर लेंगे। प्याज का हमें कलर चेंज नहीं करना है, इसे सिर्फ हम इतना ही फ्राई करेंगे कि प्याज हमारी सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक। मैं यहाँ पर कम नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि हमने दाल में भी नमक ऐड किया था। टू पिंच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून धनिया, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के रफली चॉप किए हुए टमाटर। टमाटर के हमने बीज निकाल दिए थे। टमाटर ऐड करने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर कर कर दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ऐसा करने से टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। इन्हें हम एक स्पून की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। मसाले को हम एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। मसाला हमारा भुन चुका है, इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ पालक। पालक हमारा 300 ग्राम है। पालक को हमने साफ़ कर कर दो से तीन मरतबा अच्छे से वॉश कर लिया था और फिर हमने इसकी बारीक बारीक कटिंग कर कर रेडी कर ली है। अभी पालक हमने पैन में ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, वन टीस्पून गरम मसाला और इसे हम कवर कर कर दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद पालक हमारा सॉफ्ट हो चुका है।
इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं पालक हमारा क्वांटिटी में बिल्कुल हाफ हो चुका है। अभी हम पालक को दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ऐसा करने से हमारे पालक में बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहेगा। ये देखिए पालक हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे उबली हुई चने की दाल। दाल का पानी भी हम इसी में ऐड कर देंगे। दाल और पालक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद दाल और पालक हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए पानी खुश्क होने तक पका लेंगे। ये देखिए सब्ज़ी का पानी खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस पर। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया कीजिए, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। सुपर हेल्दी और पौष्टिक हमारी मज़ेदार पालक और चने की दाल की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे पराठा चपाती के साथ में सर्व कर सकते हैं। इसे और प्यारा टेस्ट देने के लिए हम इसका एक प्यारा सा तड़का बनाकर रेडी कर लेंगे। पैन में हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून देसी घी, वन टीस्पून ज़ीरा, बीच में से कट की हुई दो हरी मिर्च ऐड करेंगे, एक साबुत लाल मिर्च और इन्हें हम कुछ सेकंड के लिए ऑयल में पका लेंगे। ये देखिए प्यारा सा हमारा तड़का बनकर रेडी हो चुका है। इसे हम ऐड कर देंगे सब्ज़ी पर। सुपर टेस्टी हमारी तड़के वाली पालक और चने की दाल की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।